हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube चैनल DOP exam पर, यानी डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट एग्जाम पर। आज के इस वीडियो में हम पिछले वर्ष 2020 में हुए GDS to MTS paper solve करेंगे, जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि आपको काफ़ी क्वेश्चन इनमें से ही मिलते जुलते देखने को मिलेंगे। इस वीडियो से पहले भी मैंने दो वीडियो इस चैनल पर डाले हैं, GDS to postman और GDS to PA। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखें, वो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। उनमें से काफ़ी क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन आपके हर बार रिपीट होते हैं। तो चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके पास में दिए गए रेड बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी नया वीडियो है उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। क्वेश्चन नंबर एक है हमारा, डुप्लीकेट पासबुक बनाने के लिए निर्धारित फीस कितनी है? कितनी है? वह है दोस्तों आपके पचास रुपये। तो इसमें आपका डी ऑप्शन सही है। इससे संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं, जैसे अकाउंट ट्रांसफ़र करने की क्या फीस है, नॉमिनी ऐड कराने की क्या फीस है, ये सब आपको मालूम होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, लोक भविष्य निधि खाता जो आपके पीपीएफ है, अवधि पूर्ण होने के लिए बाद एक साथ कितने वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है? वह है दोस्तों आपका, इसमें बी ऑप्शन सही है, पाँच वर्ष। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, किसी एक व्यक्ति द्वारा मासिक आय खाते में अधिकतम कितना निवेश किया जा सकता है? 4.5 लाख। यदि दोस्तों अकाउंट जॉइंट में है तो 9 लाख रुपए। दोनों तरीके से आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में पूछा जा सकता है इसलिए। और दोस्तों इसमें अभी इंटरेस्ट कितना है? 6.6, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, डाकघर मासिक आय जमा खाते को कितने वर्षों बाद असामयिक बंद करने की अनुमति है? तो दोस्तों वह आपके एक वर्ष बाद। वैसे आपके ये फाइव ईयर का होता है और मंथली आपके सेविंग में इंटरेस्ट भी आता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बचत खाता खोलने के लिए न्यूनतम राशि कितनी है? वो आपके फाइव हंड्रेड, पाँच सौ रुपये, आपका बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के अंतर्गत दो लाख रुपए का जीवन बीमा लेने के लिए वार्षिक किस्त कितनी है दोस्तों? इसमें आपके तीन सौ तीस रुपये, तो डी ऑप्शन सही है। एक है दोस्तों आपके प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, इसमें कितनी है? इसमें दोस्तों आपके बारह रुपये, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। फिर क्वेश्चन है हमारा सेवन, अंतर्देशीय पत्र अधिकतम भार कितना है? इसका है पाँच ग्राम, ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर आठ है, पार्सल की अधिकतम लंबाई कितनी है? दोस्तों वैसे तो आंसर की में चार मीटर था, लेकिन इसमें सही आंसर होगा दो मीटर। वैसे आपको इस पर वेबसाइट पर भी देखना है कितना दे रखा है, वैसे आपके उसमें एक पॉइंट सत्तर है, इसलिए जो दो के लगभग है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, एक बुक पैकेट का अधिकतम भार कितना हो सकता है? इसमें सही आंसर है पाँच किलो। क्वेश्चन नंबर टेन है, स्पीड पोस्ट वस्तु का अधिकतम भार कितना है? इसमें आपका बी ऑप्शन पैंतीस किलोग्राम। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, प्रत्येक पत्र, पैकेट या पार्सल पर कम से कम कितने डाकघरों की तारीख मोहर लगानी पड़ती है? इसमें आपका ए ऑप्शन आएगा, दो डाकघरों की। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, अतिरिक्त विभागीय शाखा डाकघर अधिकतम कितने घंटे तक खुले रहते हैं? इसमें आपका सी ऑप्शन है, पाँच घंटे। क्वेश्चन नंबर तेरह है, थर्टीन, डाक विभाग किस अधिकारी के प्रशासनिक नियंत्रण में आता है? तो दोस्तों इसमें आपका ए ऑप्शन आएगा, महानिदेशक डाक नई दिल्ली, आपके director general DG. Question number fourteen है, भारत में कितने पोस्टल सर्किल है? डी ऑप्शन तेईस। दोस्तों जो तेईस सर्किल है इनके आपको हेडक्वार्टर के नाम भी याद करने एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे आपके क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टीन है उसमें पूछा गया है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह किस पोस्टल सर्किल के अधिकार क्षेत्र में आते हैं? तो दोस्तों वो आपका सी ऑप्शन आएगा इसमें, पश्चिम बंगाल। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, अपने वर्तमान स्वरूप में डाक विभाग का गठन कब हुआ? इसमें आपका एक ऑप्शन आएगा ए, एक अक्टूबर अठारह सौ चौवन। दोस्तों सभी सन आपको याद करनी है, जैसे पीएलआई, पीएलआई कब स्टार्ट हुई, हमारा डिपार्टमेंट कब हुआ, ऐसे जैसे कितना हो रखा है दोस्तों हमारे डिपार्टमेंट में एक अक्टूबर अठारह सौ चौवन जिसका वर्तमान स्वरूप है। और दोस्तों ऐसे पीएलआई का भी आपको याद करना है, आरपीएलआई का भी याद करना है, एग्जाम में से सवाल पूछे जाते हैं। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, वैल्यू डाई और लाइसेंस डाई जैसे शब्द निम्नलिखित में से किससे जुड़े हैं? या आपके franking machine. Question number eighteen, किसी डाक वस्तु को वापस बुलाने के लिए पोस्टल शुल्क कितना है? छः रुपये, C option. Question number nineteen है, बीमाकृत वस्तु के कितने मूल्य से अधिक होने पर विंडो डिलीवरी की जाएगी? पाँच सौ रुपये, तो इसमें आपका ए ऑप्शन आएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, सुझाव और शिकायत पुस्तिका निम्नलिखित में से किसके द्वारा बनाकर रखी जाती है? ये सभी डाकघरों के द्वारा, डी ऑप्शन आएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, अंधा साहित्य पैकेट के बाहर की सीमा क्या है? सेवन के जी, इसमें डी ऑप्शन आएगा आपके। फिर हमारा क्वेश्चन है ट्वेंटी टू, किसी भी डाक वस्तु को निम्नलिखित में से कौन पुनर्निर्देशित कर सकता है? आपका बी ऑप्शन आएगा, गंतव्य के कार्यालय द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, निम्नलिखित में से कौन प्रथम श्रेणी मेल में आता है? तो आपका क्वेश्चन नंबर सी आएगा, पत्र, पोस्ट कार्ड और पत्र कार्ड। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, किसी सर्कल के प्रमुख के मुख्यालय में स्थित प्रथम श्रेणी हेड ऑफिस या जहां एक से अधिक ऐसे हेड ऑफिस है जिन्हें मुख्यालय से संलग्न किया जाता है, क्या कहलाता है? दोस्तों इसका सही आंसर है आपका B option, general post office यानी GPO, general post office. Question number twenty five है, किसी डाकघर के ड्यू मेल और सॉर्टिंग सूची किसके द्वारा जारी की जाती है? तो आपका सही आंसर है सी ऑप्शन, संबंधित डाकघर के अधीक्षक। क्वेश्चन नंबर आपका 26 है, यूनिट बैंक कार्यालय अपनी दैनिक बैंक बैलेंस रिपोर्ट किसे भेजता है? तो आपका सही आंसर है डी ऑप्शन, जिला बैंक कार्यालय। क्वेश्चन नंबर 27 है, टीएमओ का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका है दोस्तों ट्रांजिट मेल ऑफिस। आपका डी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 28 है, लेबल बंडल के ऊपर बांधी जाने वाली लेबल को निम्नलिखित में से क्या कहते हैं? तो दोस्तों क्या कहते हैं? इसमें आपका सही ऑप्शन होगा B, cheque slip. Question number 29 है आपका, एक स्टेशन बंडल में निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु होती है? तो आपका बी ऑप्शन सही है, स्टेशन अपंजीकृत वस्तुएं। क्वेश्चन नंबर 30 है, काम पर यात्रा करने वाले किसी अनुभाग के एक सेट द्वारा अपनी गश्त के एक सिरे से दूसरे सिरे तक की जाने वाली यात्रा को क्या कहता है? तो कहते हैं ट्रिप यानी फेरा। तो आपका ए ऑप्शन सही है। तो दोस्तों आपके 30 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं जो डिपार्टमेंट के। अब आपके अगले जो 10 क्वेश्चन आएंगे वो आपके जनरल नॉलेज जीके के आएंगे। आपके हर क्वेश्चन 2 नंबर के आते हैं। आपके फर्स्ट पेपर में टोटल 50 क्वेश्चन आते हैं जो हर 2 नंबर के हैं, तो आपके टोटल 100 नंबर का पहला पेपर होता है आपका। क्वेश्चन नंबर 31 है, एक विशेष प्रकार की ऊन पश्मीना भारत के कौन से भाग में पाई जाती है? यह आपके लद्दाख में पाई जाती है। आपका ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 32 है, पाक जलसंधि कहाँ स्थित है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में रिपीट हो सकता है। तो दोस्तों आपके, आपके जो हमारा देश है इंडिया, इससे जितनी भी आपके बॉर्डर लगती है पाकिस्तान, चाइना, जिस जिनका नाम है मैकमोहन, ऐसे नाम सभी आपको याद करना जरूरी है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हुआ है। कभी भारत पाकिस्तान की पूछ लेते हैं तो कभी भारत चाइना की पूछ लेते हैं। तो इसमें आपको जो पाक जल संधि कहाँ स्थित है, ये आपका C option Bharat Sri Lanka. Question number 33 है, भरतनाट्यम कौन से राज्य का नृत्य है? यह आपके तमिलनाडु। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन तो दोस्तों जितनी बार भी आपका पेपर होता है हर क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा ही जाता है। इनसे संबंधित जो भी नृत्य है आपको सभी राज्यों से संबंधित नृत्य याद करने हैं। क्वेश्चन नंबर 34 भी इंपॉर्टेंट है, प्रसिद्ध कलाकार बिस्मिल्लाह खान का संबंध निम्नलिखित में किसके साथ है? ये आपका सी ऑप्शन शहनाई के साथ। दोस्तों जो ये तीनों क्वेश्चन है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में रिपीट हो सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 35 है, भारतीय संविधान की कौन सी धारा में मौलिक कर्तव्य का वर्णन है? वो आपके 51 ए, तो आपका बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 36 है, भारत में राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति, तो आपका डी ऑप्शन सही है।
फिर हमारा थर्टी सेवन क्वेश्चन है, थर्टी सेवन क्वेश्चन, भारत में ऑपरेशन फ्लड के जनक कौन है? आपका ए ऑप्शन सही है, doctor Verghese Kurien. Question number thirty eight है, धरती पर सबसे कठोर तत्व कौन सा है? वो आपका हीरा। कौन है? डायमंड। डी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, जैनों के प्रथम तीर्थकर कौन थे? ऋषभनाथ। तो आपका ए ऑप्शन सही है। भारत में महात्मा गांधी ने प्रथम सत्याग्रह कहाँ किया था? यह आपका बी ऑप्शन चंपारण। अब दोस्तों आपके टेन क्वेश्चन मैथ के क्वेश्चन बचे हैं, तो दोस्तों मैं इन क्वेश्चनों को सोल्व नहीं कराऊंगा क्योंकि आपका ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए दोस्तों जो क्वेश्चन सही है मैं उन पर राइट का मार्क कर देता हूँ। दोस्तों हमारा फोर्टी वन क्वेश्चन है, एक दुकानदार अपने क्रय मूल्य पर बाईस पॉइंट पाँच प्रतिशत का लाभ कमाना चाहता है। यदि किसी सप्ताह में उसकी कुल बिक्री तीन सौ बानवे रुपये थी तो उसका लाभ कितना था? तो दोस्तों फोर्टी वन में आएगा आपका डी ऑप्शन, इसमें सेवेंटी टू रुपये। अब हमारा फोर्टी टू क्वेश्चन है, बारह हज़ार पाँच सौ रुपये की एक राशि साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष में पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये हो जाती है, तो ब्याज की दर क्या है? तो दोस्तों इसमें आपका डी ऑप्शन सही है, छः प्रतिशत। फिर हमारा फोर्टी थ्री क्वेश्चन है, यदि छः पुरुष और आठ लड़के किसी काम को दस दिन में कर सकते हैं, जबकि छब्बीस पुरुष और अड़तालीस लड़के उसी काम को दो दिन में कर सकते हैं, उसी काम को करने में पंद्रह पुरुष और बीस लड़के कितना समय लेंगे? तो दोस्तों आपका फोर्टी थ्री में सही आंसर है ए ऑप्शन चार दिन। अब हमारा फोर्टी फोर क्वेश्चन है, दो अंक एक दूसरे अंक से क्रमश बीस प्रतिशत और पचास प्रतिशत अधिक है, उन दो अंकों का अनुपात क्या है? तो दोस्तों आपका चौवालीस में आएगा सी ऑप्शन चार अनुपात पाँच। अब हमारा फोर्टी फाइव क्वेश्चन है, एक किसान ने इकसठ किलोमीटर की दूरी नौ घंटों में तय की, उसने कुछ दूरी चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पैदल तय की और कुछ दूरी नौ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से साइकिल पर तय की, उसने पैदल कितनी दूरी तय की? तो दोस्तों आपका फोर्टी फाइव में आएगा सी ऑप्शन सोलह किलोमीटर। अब हमारा फोर्टी सिक्स क्वेश्चन है, एक व्यापारी बीस रुपये प्रति किग्रा भाव वाले छब्बीस किग्रा चावल छत्तीस रुपये प्रति किग्रा भाव वाले तीस किग्रा चावल दूसरी प्रकार के चावल के साथ मिला देता है और मिश्रण को तीस रुपये प्रति किग्रा के हिसाब से बेचता है, उसे कितना लाभ या हानि प्रतिशत होगा? तो दोस्तों फोर्टी सिक्स में हमारा सही आंसर है सी ऑप्शन पाँच प्रतिशत लाभ। अब हमारा फोर्टी सेवन क्वेश्चन है, तीस प्रतिशत, दोस्तों यहाँ ऑफ का मतलब होता है का, तीन सौ प्लस एक्स प्रतिशत ऑफ पचास बराबर साठ प्रतिशत ऑफ चार सौ में एक्स का मूल्य क्या है? तो दोस्तों फोर्टी सेवन में आपका ऑप्शन कौन सा सही है? बी ऑप्शन तीन सौ।
अब हमारा 48 क्वेश्चन है, 10 प्लस 10 गुणा 10 भाग 10 का मूल्य क्या होगा? तो दोस्तों जो ये बोर्ड मास का क्वेश्चन है, इसमें सबसे पहले भाग होता है, फिर गुणा, फिर जोड़, फिर बाकी। तो दोस्तों 48 में हमारा कौन सा सही है? इसमें हमारा सी ऑप्शन 20। एक क्रिकेट गेम के पहले 10 ओवर में रन गति कितनी है? 3.2 रन प्रति ओवर थी। दो सौ बयासी रन का टारगेट प्राप्त करने के लिए बचे हुए 40 ओवर में प्रति ओवर रन गति क्या होनी चाहिए? तो दोस्तों 49 में हमारा सी ऑप्शन सही है। फिर दोस्तों इसमें आपका आएगा ए ऑप्शन, कितना? 6.25। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन है 50 नंबर, अरुण, कमल और विजय ने क्रमश आठ हज़ार रुपये, चार हज़ार रुपये और आठ हज़ार रुपये किसी प्रकार व्यवसाय में लगाए। तो दोस्तों अरुण छः महीने बाद छोड़ देता है, यदि आठ महीने बाद चार हज़ार पाँच रुपये का लाभ हुआ तो कमल का हिस्सा कितना था? तो दोस्तों इसमें आपका बी ऑप्शन आएगा तेरह सौ पैंतीस रुपये। तो इसी के साथ हमारा वीडियो पूरा हो गया है। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके पास में दिए गए रेड बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी नया वीडियो है उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आया। तो दोस्तों जो आपका सेकेंड वीडियो आएगा वो इसका जो सेकेंड पेपर हुआ था उसका आएगा।